नमस्का प्रेमित्रो मैं देली स्मयरा जयर्व राज योग होता है उसका मैं विवेचन करने चलना हूं देखिए यह जो होता है यह मन का कारक होता है चंद्रमा जल का गरबल अगर चंद्रमा होता है तो व्यक्तिका विचार असुद्ध हो जाता है जिवन में निराश भावन मन भी इधर उधर भागता रहता है क्या करूं क्या ना करूं इसलिए आपका चंदर्मा दोसीत है यह गड़बर स्थिति में आज उसका निदान में बताऊंगा उसका उपाय बताऊं क्या कभी से चंदर्मा आपका मजबूत हो तो प्रोंतिक निवेदर हैं यह आप मांचने क पहले नियम बताने चल रहा हूं और पहले घर में एक अंगली कहनी हो गया में इसलिए यहां एक सिरे के बार कोई भी अंख हो सकता है लगन भाव यहीं कहेंगे पहले घर को तो बारा भाव होता है तो एक दो तेन चार पांच शार साथ आठ नाव दस यारा यह कुंड़नी का बारव भाव हुआ पहला नियम बताने चल रहा हूं में तो यदि त्रिकोड में या इकादस भाव में चंद्रमा विराजमान हो यह प्रभल राज्यों बनता है आपने कुन ने देख सकते त्रिकोड किसे कहते हैं पहले घर को पांच में घर को और नवे गरों यानि एक देखिए चंद्रमा पर रहा हो या चंद्रमा यह विराजमान हो या इक आधस भावन कोर्ता है और पछी प्रड़ क पर अपना नाम रोत करता है और परिवार को ले के चलता है राजा के समानी जीवन जीता है इनकी जिवन प्राप्न ह्प्रवग होता है इस चंद्रमा के से करते हैं यह चंद्रमा बहुत और यह इंगे हुआ हैं और मुद्हको में चैन्द्रमार ऑब्लाज्यों का इड़र्यों ओता है किसल ऑंट में सब्स chưaं और गुरु च्रहल चैनल को क्ड़िये विजकिक बाध्यों में सब्सक्राने आigor अगर में बाध्य उससे खाठीक आधूने राजयोंता है जिसके केंद्र में गुरु शुक्र चंद्र हो वो भीक्ति बहुत धनवाल होता है लक्षमिवान होता है भोम, भंध, वाहन की जीवन प्रापोप्रापियां होनके जीवन होता है मकान, वाहन, जमीन का देश विलेज़ बरमबב करते हैं जिसके केंदर में गुरूल सुक्र चंदरमा, बिराजमान प्राप्राप्राप्राइण केंदर किसे कहते हैं ये केंदर भाव है आप सक्रलता समय ये केंदर हुए नवरत बाव में जिसके भी कंड दन के लाड़का यह हो कुरुशुक पिर गर्व यहां बीराजमाण हो यहां बिराजमान हो यहां बिराजमान और चंद्रमा अपेले कहीं भी हो एक चार साथ में तो भी योग बनता है लेगे तो प्रभल योग बन जाएंगा गुरुल कने दर में शाहते हैं तो यह अग्हां दसा आएगा अधोल जो है इनके जीवन में लाप्राप्त अवशोदा व्यक्ति अपनिकुल का दीपक होते हैं और रून बनवानी के जीवन में अवश्यक्रात होता है तरिटी जीवन में गुरू हो, अस्तन भौ में शुक्र हो, और शबगरती जीवन में गुरू हो, ति यह lifesतों ृप्राप्त अव्यक्रात है यह अधबुद जो है प्रवल राजयोग बनता है उसमें चंद्रमा भी आ गया गुरुशुक्र के अंदर तो सब गर अगर इसके अंदर रहेंगे तो यह प्रवल राजयोग बनेगा आगे बढ़ते हैं छत्वानियम दुतिय भाव में गुरु हो तृतिय भाव में चंद्रम हो पंचम भाव में सनी हो खष्टम भाव में भुदसुर्य हो शत्म भाव में शुक्र हो और दस्वां मंगल हो यह प्रवल राजयोग बनता है यहां में वीवेचन विक्या हो यह दुतिय भाव है आप पढ़े पुन्हें देखे दोटिय भाव में गुरु विराजमान हो और तुर्टी भाहु में चंद्रमा बीराजमान है फ्रस्तम भाव में बुद्ध और मंगल और प्रमलर राज्योग वनता हे सब्से रभुद करkeit कि कश्टमम के परीatar वर्णीenne यह प्रफ़ल राजयोग बनता है इतनी उचायों पर जाता है इसे जीवन में शुक्राप करते हैं कि दुतिय भाव में शुक्र मंगल हो, और वार्य भाव में गुरु हो, और शब्डुम में बुध हो यह प्रभण राजयोग का निर्मार होता है दुती भाव में शुक्रमंगल हो और शक्तम में आपका जो गुद विराजमान हो और बालायोग भाव में गुरु विराजमान हो यह प्रभण राजयोग बनता जमिन गमों की महादसाएगा अंतरसाइक विक्ति अवश्य ग्रोथ कर जाएगा अपना जीवन में और उच्वश्य पत्र नाम रोटशन करें गाएगा अत्मानियम देखा जाए यत्रतिया भाव में गुरु और एकात अस भाव की चंद्रमा यह प्रभल राजयोग बनता है कई विराजमान है और एकादस भाव में चंद्रमा है काफी कुण्लियों में देखा हूं यह प्रबल राजयों बनता है राजाओं से भी राजा विक्ति पर जिरुन बनता है उच्छ पत्पिया प्रणाम रोशन करता है नौवानियम चंद्रमा गुरुर्शुक्र देखा जाए युद्य यह मेरत में हो षी में मेरं में डीक्स दोनों देख सकते हैं चंद्रमा गुरुषुक्र मे वे मेर यह आवश्य वैक्ति राजय वे राजा व्सक्राव Ó सब्सक्रेट मेराजमान ह Jewish दो देखेंगे तस चंद्रमा गुरुषुक्र मेर दो यह प्रबल राष्योग बनता है और व्यक्ति बहुत करता है इनके जीवन कभी धन की कमी नहीं रहती नौकर चाक्रें के जीवन सब भी राजमान रहते हैं पंचम भाव में गुरू हो और राजयोग का निर्मार बनता है आप अपने को देखिए पंचम भाव यह है अभ्यास अस्तान प्राहिश प्र सब्सक्राइब करते हैं अगर आप अपनी कुण्ली देखिए चत्रत राजयोग है अगर आप अपनी कुण्ली देखिए चत्रत बहुँं में क्या ओ चंद्रमा यहां घंद हो श्क्रषात कर्षाद मंगल और शोरी है और शनी भी यहाँ क्वी राजयोग का निर्मार होता है सुत्र नहीं कहा है कि चोआन से अट में देखिए इस त्री बहुंत हो अट बहुत होता है देश विदेश करते हैं नोकर जाकर सभी के जिए विराजमान आते हैं अदुद यह राजाओं से बढ़की राजा के समान जीमन जीने वाला विक्तिय से बारावनियम लगन में सनी चंद्रमा वह और त्रिकोण में बुरूर सोरी हो और दसंभाव में मंगल हो यह प्रभल राज्योग बनता है लगन में कौन हो सनी चंद्रमा अपनी पुनली देखे यहां अंक कोई भी हो अंक पर आपको नहीं जाना है यह पहला भाव लगन भाव कहते हैं अगर आपकी प्रतम भाव में सनी चंद्रमा विराजमान है और त्रिकोण माने एक पांच न मंगली विराजमान हो ति यह प्रभल राज्योग का निर्माण होता है और दुति इस अपुशायों को छूता है तिरवनियम दुति भाव में चंद्रमा बुद हो और लगन में गुरु हो दसम भाव में राहु शुक्र हो ति यह प्रभल राज्योग का निर्माण होता है दुति भाव ये है धनभा कुतम बारी आथधाननाथ तो तो कुछ अप्राशंत राजयोग बनता है और चंद्रमा fueled रोशन करता है प्रिमितु ये चंदर्मा से बनने वाला मैंने अधवुद जो है तेरा प्रकार का राज्योग बता है यदि माल लेजिए आपकी कुणली में ऐसा योग बन रहा है कहीं चंदर्मा दोसी तो नहीं है चंदर्मा कर डिगरी जीव से क्या उंतिस तीस दिगरी तो नहीं है या च या चेंट नित्प्र दिन आपके घर में कर छोटा शिवलिंग हो शिवलिंग कितना बाद गहर्माना चाहिए ऊठी से बड़ा नहीं होना चाहिए जो घर का शिवलिंग हो शिवलिंग कुपड के अगरी रोज आत्वा साथ जल चोड़े और हो सके तो चावल थोड़ा हो चोटा मंद्र बोल सकते हैं और जल चोड़ें अधिबुद आपका चंद्रमा मजबूत होगा और दूसरा चीज क्या करें पांच सो मार तक अगर आपका चंद्रमा घर वड़ें मन आपका आसांत है आप पानी में पानी में गाये का दूद्र प्रवावित करें और एक गणपती चादी का बनेश जिबना के किसी ब्रामर को तान करें या किसी मंदिर में आप दान करें या वहां जाके रखें इससे भी आपका अधवुद जो है चंद्रमा मजबूत होगा और आप जोपना भरुसंद करेंगे और आप मोती रत्म भाहन कर सकते हैं लास्ट अंगली में मोती दो पहले लेकिन अपना अपना कंड्ली बिखा करके और को dak St Son झाल झाल